India vs Sri Lanka का मैच था। Sri Lanka यहाँ पे टॉस जीती थी और बॉलिंग का फैसला किया Wankhede Stadium मुंबई में। और भाई साहब क्या मैच था, मतलब जब इंडिया यहाँ पे बैटिंग करने के लिए होती तो रोहित शर्मा यहाँ पे दूसरी बॉल पे आउट हो गए थे, बट शुभमन गिल और विराट kohli के बीच में 189 रन की पार्टनरशिप हुई है, जिसमें दोनों ने 11 चौके लगाए, बट शुभमन गिल के दो छक्के ज़्यादा थे। एंड उसके बाद जब विकेट्स गिरे 190 समथिंग पे, तो सबसे पहले शुभमन गिल आउट हुए, फिर उसके साथ ही विराट kohli आउट हो गए। तो ऐसा लग रहा था कि 250-300 ही बन पाएंगे, बट श्रेयस अय्यर ने आके भाई साहब मज़ा आ गया, छः छक्के, मतलब आते ही छक्के लगाना शुरू कर दिया था। जब श्रेयस अय्यर के 30-35 रन थे तो उसमें तीन छक्के ऑलरेडी लग चुके थे। दैट वॉज अनबिलीवेबल जिस तरीके से श्रेयस अय्यर ने इस मैच में खेला। श्रेयस अय्यर और के एल राहुल के बीच में भी पार्टनरशिप डेवलप हुई थी 50 रन के आसपास, बट फिर के एल राहुल वहाँ पे आउट हो गए थे। उसके बाद सूर्य कुमार यादव आए और श्रेयस अय्यर के साथ फिर से पार्टनरशिप थोड़ी सी डेवलप हुई, बट सूर्य कुमार यादव वहाँ पे भी आउट हो गए थे। फिर रविंद्र जडेजा आए श्रेयस अय्यर के साथ, थोड़ी देर खेले, टिके, रन स्ट्राइक रोटेट करी, बट फिर श्रेयस अय्यर आउट हो गए थे। फिर मोहम्मद शमी, रविंद्र जडेजा, बट बॉलिंग यहाँ पे Sri Lanka की सिर्फ एक प्लेयर दिलशान मधुशंका ने पाँच विकेट लिए। हालांकि इकोनॉमी रेट यहाँ पे ख़राब है, रमार खूब पड़ी है, अस्सी रन दिए सबसे ज़्यादा किसी भी बॉलर से, बट पाँच विकेट लिए हैं। वो जो लाइन एंड लेंथ जिससे वो डाल रहे थे वो बहुत तंग करी है इंडियन बैट्समैन को। बट उसके बाद जब Sri Lanka यहाँ पे बैटिंग करने के लिए उतरी, आप स्कोर कार्ड देखो zero zero one zero one twelve zero zero twelve fourteen five, अगर ये बीच में बारह बारह चौदह अगर ये रन्स नहीं बनते तो प्रॉबेबली ये आज तक का ओडीआई में लोएस्ट स्कोर स्कोर होता। बट जसप्रीत बुमराह एक विकेट, मोहम्मद सिराज तीन विकेट, मोहम्मद शमी पाँच विकेट, जो इन लोगों के स्टार्टिंग में स्पेल रहे हैं, जिस तरीके से फर्स्ट पावर प्ले में बॉलिंग करी है हमारे बॉलर्स ने, अनबिलीवेबल। अगर आपने मैच नहीं देखा है तो आज ही मैच देखिए, बहुत अच्छा मैच था। इस मैच के बाद हुआ क्या है, जो इंडिया हमारी टीम है वो सात मैच जीत के एकदम टॉप पे आ गई है। सात मैच खेले, सात मैच जीते, नेट रन रेट प्लस टू के ऊपर पहुंच गया है। साउथ अफ्रीका से हालांकि अभी भी कम है, बट हम ऑलरेडी सेमीफाइनल के लिए क्वालिफाई कर चुके हैं। अब हमारे दो मैच बचे हैं, एक है साउथ अफ्रीका के साथ और एक है हमारा नीदरलैंड्स के साथ। अगला मैच है हमारा पाँच नवंबर को साउथ अफ्रीका के साथ ईडन गार्डन्स कोलकाता में। ये रहा। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।